आप लोगों से हाथ जोड़कर ये विनती करती हूँ कि मैं अनीता मिश्रा एक आम फैमिली की बहू बेटी हूँ। आप लोगों के बीच मेयर के रूप में आ रही हूँ। आप सभी का आशीर्वाद की आवश्यकता है। आप लोगों का आशीर्वाद अगर मेरे साथ हुआ तो मैं रात दिन आपके साथ कदम से कदम मिलाने के चलने के लिए तैयार घर में समाज सेवा के तौर पे हम गरीब बच्चों को घर में कोचिंग चलाया करते थे, गरीब बच्चों को बुला के पढ़ाया करते थे। ये हमेशा हम अपने घर में करते रहते थे। जनप्रतिनिधियों को चुनने के कारण जो आप लोगों ने देखा, देखे होंगे कि ना तो शहर का विकास हुआ और ना ही जनता का विकास हुआ। चूँकि लूट खसोट का अड्डा था, लोग हर कोई अपने अपने पेट और तिजोरी भरने में लगे रहते थे। हो विधायक सांसद जो भी होते हैं, किन्हीं का बाप ठेकेदार होते हैं, किन्हीं का बेटा ठेकेदार होते हैं, कोई खुद ही ठेकेदार होते हैं। नगर निगम जाने के बाद जनता के तरफ ध्यान उन लोग को कम और अपने ठेकेदारी की तरफ ध्यान ज़्यादा होता है। बेगूसराय की जितने भी, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो, सभी का अगर सहयोग और साथ रहा तो निश्चित रूप से मैं मेयर का दावेदारी कर रही हूँ और करूँगी। सबसे पहला प्राथमिकता रहेगा शिक्षा, जो अभी कोई देखने वाला नहीं है कि स्कूल में टीचर जाता है कि नहीं जाता है, बच्चे को पढ़ाई हो रहा है नहीं हो रहा है, उसको पोशाक मिल रहा है, भोजन मिल रहा है नहीं मिल रहा है, इसको देखने वाला कोई नहीं है। इसका देखभाल अच्छी तरह से हो। स्वास्थ्य में जो स्वास्थ्य के लिए हमारी सरकार दे रही है, वहाँ सही ढंग का मशीन है या नहीं है, वहाँ जो जन, जो पेशेंट जा रही है उसको सही इलाज मिल रहा है नहीं मिल रहा है, डॉक्टर सही टाइम पे पहुँच रहे हैं या फिर नहीं पहुँच रहे हैं। उसके बाद रहा जो, जो जल जमाव जो हमारे शहर क्षेत्र में है, जिस बिना मैप के सरकार की पैसा को बेवजह पानी में बहाया जा रहा है। जहाँ मन है वहाँ रोड को खून देना है, जैसे मन है वैसे नाला बना देना है, कहीं लेआउट नहीं करना है, जैसे है वैसे। सर्वप्रथम ये सब पर मेरी निगाह होगी और सबसे पहला काम होगा इसको सुधारना। किन्हीं के ससुर राजनीति करते थे, किन्हीं को पिताजी राजनीति करते थे, किन्हीं का पति राजनीति करते थे, लेकिन हमारे हमारे परिवार में कोई आदमी राजनीतिकार नहीं थे। मेरे पिताजी स्वास्थ्य विभाग में सर्विस करते थे, मेरी सासू माँ स्वास्थ्य विभाग में सर्विस करती हैं। तो हमारा तो एक अपना मन में इच्छा था कि हम समाज में निकले और समाज का सेवा करें। जिनको लगता है कि इस पार्टी में है, यहाँ टिकट नहीं दिया तो अगला पार्टी में चले जाएंगे, वो टिकट देगा, वो नहीं दिया तो फिर तीसरे पार्टी में चले जाएंगे, वहाँ टिकट देगा। हमको सत्ता का कहीं कभी कोई लालच नहीं रहा। हमने सिर्फ एक प्लेटफॉर्म के तौर पे हमने जदयू पार्टी ज्वाइन किया और इस पार्टी के माध्यम से हमने हमेशा जनता का काम करने का काम किया है, समाज का काम करने का काम किया। लोगों को जब भी लगा है कि हम अनीता मिश्रा के पास जाएंगे तो वो हमारी सहायता करेंगे, हमको मदद करेंगे। जो भी हमारे पास आए हैं, हमको तो नहीं लगता है कि कोई भी व्यक्ति मेरे के यहाँ से खाली हाथ लौटे होंगे। हमने हमेशा उनके साथ रात तो रात, दिन तो दिन उनके साथ खड़ा रहने का काम।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है केबी स्टूडियो के इस प्रोग्राम में। मैं सोनी सिंह अभी अनीता मिश्रा जी के घर पे आई हुई हूँ और लगभग उनका राजनीतिक करियर तो कह सकते हैं 20 प्लस ही हो चुका है। 20 साल से अधिक उनका राजनीतिक में अपना जो होता है दायित्व उन्होंने दिया है और राजनीतिक से उनका जुड़ाव लगभग इतने वर्षों से रह चुका है। तो इस बार जैसा कि सामने नए नए चेहरे उभर के आ रहे हैं डिप्टी मेयर और मेयर के चुनाव में। जैसा कि आप सभी को पता है, सरकार ने मंजूरी भी दे दी है कि पहले वार्ड पार्षद चुनते थे कि कौन बनेंगे डिप्टी मेयर और मेयर, लेकिन अब जो है आम पब्लिक और आम जनता जो है वो चुनेगी कि कौन हो गए डिप्टी मेयर और मेयर। तो इसमें बहुत सारी हमारे बेगूसराय की जितनी भी जनता थी, उनके दिल में जो तमन्ना थी कि मुझे मेयर और डिप्टी मेयर बनना है, तो वो सामने धीरे धीरे उभर के आ रहे हैं। तो सबसे बड़ा बात है कि महिला हो के इतना ज़्यादा हिम्मत जुटाना, जो कि बहुत बड़ी बात है, और इतने बड़े पद के लिए जो दावा ठोकने वो जा रही है। आइए मिलते हैं अनीता मिश्रा जी से और जानते हैं कि क्या क्या काम करेगी वो महिलाओं के लिए, क्योंकि सबसे पहले तो वो महिलाएँ और सबसे बड़ी बात है कि बीस साल का करियर आप जान सकते हैं, बीस साल से ऊपर ही हो चुका है। तो हमारे साथ अभी मौजूद हो चुकी है अनीता मिश्रा जी। स्वागत है मैडम आपका हमारे केबी स्टूडियो के इस प्रोग्राम में। तो हमारे साथ अभी मौजूद है अनीता मिश्रा जी, स्वागत है मैडम आपका हमारे केबी स्टूडियो के इस प्रोग्राम में।
जी धन्यवाद।
लगभग कितना साल का करियर रहा आपका राजनीतिक में?
लगभग मेरा ये राजनीतिक कैरियर ये 21 से 22 साल पूरने जा रहा है अब। तकरीबन जब 2001 में जब नीतीश कुमार की सरकार आई थी तो 17 वर्षों के बाद पंचायती राज चुनाव की घोषणा उन्होंने किया था, जिसमें कि 50 परसेंट पंचायत में महिलाओं को आरक्षण उन्होंने दिया था। उसमें जब मेरा वार्ड, उस समय मेरा वार्ड नंबर 35 था और वो महिला सीट हुआ था, तो हमको भी घर से अलाउ मिला था कि चुनाव हम लड़ सकते हैं। सर्वप्रथम सबसे पहला मेरा राजनीतिक कैरियर वहाँ से शुरू हुआ। उससे पहले हम घर में समाज सेवा के तौर पे हम गरीब बच्चों को घर में कोचिंग चलाया करते थे, गरीब बच्चों को बुला के पढ़ाया करते थे। ये हमेशा हम अपने घर में करते रहते थे।
और कहाँ से स्टार्ट आपने किया था? स्टार्टिंग में जो होता है कि नगर पार्षद, वार्ड पार्षद, इस तरीके का चुनाव लड़ना, तो आपने स्टार्टिंग कहाँ से किया था?
वार्ड नंबर 35 बेगूसराय से ही किए थे। ये जो अभी वार्ड नंबर उनचालीस है, ये पहले वार्ड नंबर 35 था। यहाँ से मैं पहली बार चुनाव लड़ी थी और 50 वोट से मैं हार गई थी। उसके बाद फिर 2007 में नगर परिषद का चुनाव लड़े और यहाँ से हम जीत हासिल किए। उसके बाद पाँच साल नगर में रह कर के, नगर निगम में, नगर परिषद में रह कर के हमने अपने क्षेत्र में काम किया, जो कि अभी भी मेरे क्षेत्र में जिस भी गली में आप घुस जाएंगे आपको मेरे नाम का बोर्ड मिलेगा। मैंने हर गली, हर मोहल्ला को सुंदर और रोड, नली सबको बनाने का काम किया। लगभग लोगों को लाल कार्ड, पीला कार्ड जो हो सकता है, जितना हो सकता था, जो हम अपने स्तर से सहायता लोगों को करते रहे।
तो अभी जो अभी आप दावेदारी ठोकने जा रही है वो किस पद के लिए है?
देखिए, अभी तक तो जितने बार भी मेयर और डिप्टी मेयर का चुनाव हुआ वो आ, मतलब जनप्रतिनिधियों ने चुना है और जनप्रतिनिधियों को चुनने के कारण जो आप लोगों ने देखा देखे होंगे कि ना तो शहर का विकास हुआ और ना ही जनता का विकास हुआ।
चूँकि लूट खसोट का अड्डा था, लोग हर कोई अपने अपने पेट और तिजोरी भरने में लगे रहते थे। अभी पहली बार सरकार का ये घोषणा कि आत्मनिर्भर चुनाव हो, जनता के द्वारा चुनाव हो और मेयर का चुनाव डायरेक्ट जनता ही चुक करें, तो मेरे भी मन में एक इच्छा जागी कि मैंने 20-22 वर्ष जब इस समाज सेवा में हम दिए हैं, तो अब हमको भी लगता है कि नहीं, अब हमको गरीबों के लिए खड़ा होना चाहिए। क्योंकि देखिए, सबसे बड़ी बात हमने देखा है कि जितने भी मेयर हों या डिप्टी मेयर हों या कोई भी हो, विधायक सांसद जो भी होते हैं, किन्हीं का बाप ठेकेदार होते हैं, किन्हीं का बेटा ठेकेदार होते हैं, कोई खुद ही ठेकेदार होते हैं। नगर निगम जाने के बाद जनता के तरफ ध्यान उन लोग को कम और अपने ठेकेदारी की तरफ ध्यान ज़्यादा होता है। गरीब गरीब ही रहते हैं और अमीर और अमीर होते चले जाते हैं, जनता की काम कहीं नहीं होती है। तो हमको मन में एक इच्छा जागा है कि हम जब लगातार इतना वर्ष समाज के बीच में दिए हैं, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो, युवा हो या युवती हो, हमने हमेशा सबके साथ कंधा से कंधा मिलाकर चलने का काम किया है। तो जब सारा काम हम बिना पद के रहते हुए काम कर सकते हैं, तो पद मिलने के बाद तो हम पावरफुल रहेंगे, तो हम जनता के लिए और भी संघर्ष कर सकते हैं ना। तो इसके लिए हमारे मन में एक इच्छा जागी है और जनता का आशीर्वाद रहा। बे, बेगूसराय की जितने भी, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो, सभी का अगर सहयोग और साथ रहा तो निश्चित रूप से मैं मेयर का दावेदारी कर रही हूँ और करूँगी।
वर्तमान में जो नगर निगम की स्थिति है उसे आप किस तरीके से आंक रहे हैं?
देखिए, वर्तमान में बेगूसराय जो नगर निगम है, कहने के लिए नगर निगम है, लेकिन आज भी बेगूसराय नगर वहीं के वहीं है जहां हम लोग 20 वर्ष पहले देखे थे। कोई तब्दीली नहीं है। हमने कितने बार, जिस समय हम नगर परिषद में थे, कि हमारे प्रोसीडिंग आज भी रखा हुआ है, कहिएगा तो हम देंगे, आप पढ़ सकती हैं। हमने ये जाम को लेकर के कितने बार अतिक्रमण को लेकर के सवाल उठाया था, लेकिन ना तो कभी उस अतिक्रमण पर गौर किया गया। और कितने बार हमने कहा कि जब हमारे यहाँ बहुत सारा ज़मीन है जो अतिक्रमण लोग कर रहे हैं और हमारे उस ज़मीन को घेराव किया जाए, मेरे नगर क्षेत्र का ज़मीन है, सरकारी ज़मीन है, अगर उसको घेर के हम अगर पार्क भी बना देते हैं तो हमारे बच्चे लोग को खेलने के लिए बहुत अच्छा सुविधा और संसाधन हो जाएगा। हमने इसके लिए हमेशा मतलब सवाल उठाते रहा, लेकिन मैंने एक चीज़ देखा है लोगों को कि लोग सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं, कभी भी समाज के बारे में और दबे कुचले गरीब गुरबा के बारे में नहीं सोचते हैं। सरकारी ज़मीन को लोग हड़प हड़प करके लोग मकान पर बिल्डिंग पर बिल्डिंग बनाए जा रहे हैं, लेकिन नगर निगम सोया हुआ है। नगर निगम को उसकी तरफ कहीं भी ध्यान नहीं है। जहाँ सड़क है उस सड़क पे लोग मकान बना लिया है। हमने मतलब हमारा एक अपना लक्ष्य है कि हमारा जो जनता का अधिकार है, जो हमारा नगर निगम क्षेत्र का जितना भी जो अभी देख रहे हैं कि मेरा नगर निगम जल जमाव की समस्या, सड़क की समस्या, शिक्षा की समस्या, स्वास्थ्य की समस्या, सरकार सब कुछ दे रहा है, लेकिन उसको देखने वाला कोई नहीं है।
आ, अगर आपको जनता इस बार मौका देती है, अगर आप जीत जाते हैं तो जीतने के बाद बेगूसराय नगर निगम के विकास के लिए आपकी कौन कौन सी सूची प्राथमिकता में आई है और क्या क्या प्राथमिकता रहेगी, क्या आपने सूची बनाया है?
सबसे पहला प्राथमिकता रहेगा शिक्षा, जो अभी कोई देखने वाला नहीं है कि स्कूल में टीचर जाता है कि नहीं जाता है, बच्चे को पढ़ाई हो रहा है नहीं हो रहा है, उसको पोशाक मिल रहा है, भोजन मिल रहा है नहीं मिल रहा है, इसको देखने वाला कोई नहीं है। इसका देखभाल अच्छी तरह से हो। स्वास्थ्य में जो स्वास्थ्य के लिए हमारी सरकार दे रही है, वहाँ सही ढंग का मशीन है या नहीं है, वहाँ जो जन, जो पेशेंट जा रही है उसको सही इलाज मिल रहा है नहीं मिल रहा है, डॉक्टर सही टाइम पे पहुँच रहे हैं या फिर नहीं पहुँच रहे हैं। उसके बाद रहा जो, जो जल जमाव जो हमारे शहर क्षेत्र में है, जिस बिना मैप के सरकार की पैसा को बेवजह पानी में बहाया जा रहा है, जहाँ मन है वहाँ रोड को खून देना है, जैसे मन है वैसे नाला बना देना है, कहीं लेआउट नहीं करना है, जैसे है वैसे। सर्वप्रथम ये सब पर मेरी निगाह होगी और सबसे पहला काम होगा इसको सुधारना।
जी जी। आए दिन नगर निगम बेगूसराय में हमेशा जाम की समस्या रहती है, तो इससे निजात पाने के लिए क्या आप क्या योजना बनाई है, क्या सोचे हैं कि इसे कैसे दूर किया जाए?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि हम जानते हैं ये बात से बहुत लोग नाराज़ भी होंगे, लेकिन बेगूसराय जो अभी जाम की समस्या है, ये अतिक्रमण आप ज, आप जानती होंगी, अभी आप बिशनपुर जब विष्णुपुर घुसी होंगी तो जितने भी बिशनपुर में आगे से जितना दुकान है सब सड़क का ज़मीन है। और मैंने ये बात कितने बार नगर निगम में लिख करके भी दी हूँ और कितने बार मैंने इस बात को बोर्ड में भी उठाने का काम की हूँ, लेकिन किसी ने इस पर पहल नहीं किया। तो सर्वप्रथम है जो सड़क का है, इसको सबसे पहले हम चौड़ीकरण करवाना, जिसके वजह से सड़क में जाम लगता है। दूसरी बात, जितने भी सड़क पे ये लावारिस ठेला लगता है या मोटरसाइकिल लगता है, सब अपने अपने दुकान के आगे में जो वो मोटरसाइकिल और ठेला लगा करके अतिक्रमण कराते हैं, इसको सुधार करवाना।
बेगूसराय शहर के सौंदर्यीकरण के लिए आपके मन में कौन से विचार हैं?
देखिए, सौंदर्यीकरण के लिए जिस समय हम लोग नगर निगम में थे उस समय भी हम लोगों ने एक प्रोजेक्ट तैयार किया था, जो कि मतलब जहाँ सरकारी ज़मीन है वहाँ पार्क बनाना, हर चौक चौराहे पे हाई मास्ट लाइट लगाना, पूरे शहर में सड़क के बगल बगल से लाइट की व्यवस्था कराना। ये चीज़ हम लोग आज नहीं 2007 में ही बोर्ड की बैठक में हम लोगों का ये प्रोजेक्ट बना था, लेकिन बीच में जो दूसरा बोर्ड आया, इन लोगों ने सारे प्रोजेक्ट के खा गया, क्या किए नहीं किए पता नहीं। उसके बाद तो फिर मैं गई नहीं वापस।
बेगूसराय शहर में एक दूसरी बहुत बड़ी समस्या है, वो है जल जमाव की समस्या। इससे निजात पाने के लिए आने वाले समय में अगर आपको मेयर जो है यहाँ की जनता आपको बनने देती है, मौका देती है, तो इसे निजात पाने के लिए आपके तरफ से कौन से ठोस कदम उठाए जाएंगे?
देखिए, सबसे बड़ी बात है जल जमाव की जहाँ तक समस्या है, तो जल जमाव तो देखिए जो जितना भी रोड और नाला, मैंने अभी पहले भी बताया इस बात को कि देखिए जहाँ तहाँ जो भी पैसा आ रहा है इधर से नाला खोद के उधर बना दे, जब तक जल जमाव के लिए आप पानी का निकास नहीं ढूंढिएगा तो इस तरह नाला बनाने से और सड़क खोद देने से शहर की समस्या दूर नहीं होगी, जल की समस्या दूर नहीं होगी। और जहाँ तहाँ देख रहे हैं कि पानी और ज़्यादा जमना शुरू हो गया है, कहीं गड्ढा है तो कहीं ऊंचा है तो कहीं नीचा है। जब तक आप शहर को चारों मैप तैयार नहीं कीजिएगा और मैप तैयार करके जब तक इसका अच्छे ढंग से नक्शा तैयार नहीं कीजिएगा, आप शहर की जल जल जमाव की समस्या को दूर नहीं कर सकते हैं। तो अगर जनता हमको मौका देती है तो सर्वप्रथम मेरा इसी पे पहला प्रोजेक्ट मेरा होगा जो शहर की जल जमाव की समस्या जितना जल्दी हो सके उस उसको हम अच्छे से जल्द से जल्द ठीक करें।
बेगूसराय शहर में जितनी भी छोटी बड़ी गलियां हैं उसको, उसके सड़क को तोड़ के जल नल जो योजना है उसके कार्यक्रम के तहत सबको तहस नहस कर दिया गया है, जिससे आम जन को आने जाने में बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। इस कठिनाइयों का सामना नहीं करना पड़े आम जनता को, इसके लिए क्या मतलब आपके मन में कुछ योजनाएं हैं?
देखिए, ये तो ये जो अभी हर घर नल जल की जो अभी योजना चल रही है, पता नहीं यहाँ के प्रशासन क्या कर रही है, हमको नहीं पता। जबकि अभी जो छोटे छोटे जो जनप्रतिनिधि जीते हुए हैं, तो किसी ने जो भी गली से निकलता होगा तो कहीं ना कहीं कोई तो जनप्रतिनिधि होंगे। अभी तो जनता उनको वोट दी है, हा? तो वो जनप्रतिनिधि का उत्तरदायित्व बनता है कि नहीं बनता है कि आखिर ये खो खोदा तो फिर ये इसको ठीक क्यों नहीं किया? और अगर खोद करके ये कहाँ हर जल नल चल रहा है, शहर में भी कहीं नहीं हर जल हर घर नल की जल मिल रहा है, तो जनप्रतिनिधि कर क्या रहे हैं भाई? वोट लेते हैं और फिर पाँच साल सो जाते हैं। इस पर क्यों नहीं जनप्रतिनिधि आवाज़ उठाते हैं? क्यों नहीं जा कर के एसडीओ से मिलते हैं? क्यों नहीं जा कर के पदाधिकारी से मिलते हैं कि आप लोग ये जो हर जल नल की सम, जो योजना है जो हमारी सरकार दे रही है, आखिर ये क्यों नहीं आप इसकी जल्द से जल्द इसको चालू कर रहे हैं? और जहाँ तहाँ जो खोद करके छोटा छोटा गली को आप लोग ख़राब कर दिए जहाँ से लोगों को चलने में दिक्कत होती है, तो ये तो उन जनप्रतिनिधि को सोचना चाहिए। और अगर मान लीजिए कि अभी तो अब जैसे ही जनता चुनेगी मेयर को, तो मेयर तो आत्मनिर्भर हो जाएगा ना काम करने के लिए, किसी भी पार्षद के अधीन नहीं रहेगा ना। तो उसको काम करने के लिए हमको तो किसी को पूछना नहीं है। हमारा हमारा काम ही है कि समाज में निकल के अच्छा समाज बनाना, सुंदर समाज बनाना और अच्छे समाज का निर्माण करना।
आप महिलाएं हैं और महिला हो के भी बीस बाईस साल आपने बताया, बाईस साल से राजनीतिक में आप जो है आपका जुड़ाव रहा है और लगातार आप एक ही पार्टी से जुड़ी रही हैं, इसके पीछे क्या कारण है? पार्टी बदलने का कभी मन नहीं हुआ?
देखिए, एक बात, बहुत लोग ऐसे भी होते हैं जिनको विरासत में राजनीतिक मिलता है।
अच्छा।
जैसे कि अभी आप लोग आप देखे हुए किन्हीं के ससुर राजनीति करते थे, किन्हीं को पिताजी राजनीति करते थे, किन्हीं का पति राजनीति करते थे, लेकिन हमारे हमारे परिवार में कोई आदमी राजनीतिकार नहीं थे। मेरे पिताजी स्वास्थ्य विभाग में सर्विस करते थे, मेरी सासू माँ स्वास्थ्य विभाग में सर्विस करती हैं। तो हमारा तो एक अपना मन में इच्छा था कि हम समाज में निकले और समाज का सेवा करें। अगर हमसे किसी को भला हो सकता है तो उसके लिए हम काम करें। तो जब हम निकले समाज के बीच में तो एक हुआ कि नहीं का, काम करने के लिए एक प्लेटफॉर्म की आवश्यकता होती है, तो हमको किसी न किसी प्लेटफॉर्म को पकड़ना चाहिए। तो उस समय माननीय मुख्यमंत्री नीतीश जी का जो महिलाओं के प्रति जो मैंने रुझान देखा और देखा कि महिलाओं का जो सम्मान देने का काम उन्होंने किया, तो मेरा एक इच्छा जगा कि नहीं, हमें हमको माननीय मुख्यमंत्री जी नीतीश जी के साथ ही मिलकर काम करना चाहिए और हमने इनके साथ जुड़कर काम किया। क्योंकि देखिए, सबसे बड़ी बात होता है पार्टी कौन बदलता है, जिसको सत्ता की लालच होती है, जिनको लगता है कि इस पार्टी में है यहाँ टिकट नहीं दिया तो अगला पार्टी में चले जाएंगे, वो टिकट देगा, वो नहीं दिया तो फिर तीसरे पार्टी में चले जाएंगे, वहाँ टिकट देगा। हमको सत्ता का कहीं कभी कोई लालच नहीं रहा। हमने सिर्फ एक प्लेटफॉर्म के तौर पे हमने जदयू पार्टी ज्वाइन किया और इस पार्टी के माध्यम से हमने हमेशा जनता का काम करने का काम किया है, समाज का काम करने का काम किया। लोगों को जब भी लगा है कि हम इस अनीता मिश्रा के पास जाएंगे तो वो हमारी सहायता करेंगे, हमको मदद करेंगे। जो भी हमारे पास आए हैं, हमको तो नहीं लगता है कि कोई भी व्यक्ति मेरे के यहाँ से खाली हाथ लौटे होंगे। हमने हमेशा उनके साथ रात तो रात, दिन तो दिन उनके साथ खड़ा रहने का काम किया है।
आप महिला है और महिला होके यहाँ तक आई और इतनी हिम्मत है आप में, तो महिलाओं के लिए कुछ खास आपने सोच रखा होगा।
बिल्कुल, देखिए, महिलाओं के लिए तो सर्वप्रथम महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने का काम जो हमारे माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने किया है, मैं तो उनको इस चैनल के माध्यम से धन्यवाद देना चाहूँगा कि आज अगर मैं यहाँ हूँ और आपसे बात कर रही हूँ तो ये माननीय मुख्यमंत्री नीतीश जी का ही then है। तो मैं हर महिला को संदेश देना चाहती हूँ कि हर महिला इसी तरह आत्मनिर्भर बने और मैं जब आ, मेयर के रूप में मैं उनके बीच आऊँगी तो हर महिला के लिए कुछ ऐसा करना चाहूँगी कि हर महिला अपने आप में आत्मनिर्भर बने, कभी किसी के ऊपर सहारा की, की आवश्यकता उनको नहीं पड़े। क्योंकि हर घर में हमने देखा है महिलाओं के पर, महिलाओं को कि किस तरह की ज़िंदगी बहुत सारी महिलाएं जी रही हैं, जिनको कि पाँच रुपये दस रुपये में भी घर चलाना पड़ता है और उनको अगर घर में ही रोज़गार मिले, घर में ही वो अपना रोज़गार करके अपने बच्चे को सही भरण पोषण दे सके, अच्छी शिक्षा दे सके, तो हम हमारा शुरू से ही एक रहा है। हमने बहुत सारी महिलाओं को मतलब काम भी दी हूँ, ऐसे ऐसे फैमिली को मैंने जोड़ा है, ऐसे ऐसे फैमिली को मैंने आगे बढ़ाया है जिसके यहाँ दिन खाना बनता था तो रात में भूखे सोते थे। आज उनके यहाँ जाके देख सकती हैं आप, आप पता लगाइए और मेरे बारे में जानकारी ले सकती हैं कि आज उनके घर में टाइल्स और मार्बल का पाँच पाँच महल का दस दस महल का मकान है उनके पास।
जी, साथ ही साथ हमारे बेगूसराय वासी जो भी यह वीडियो देख रहे हैं केबी स्टूडियो के माध्यम से, आप उन्हें भी कोई संदेश और मैसेज दे दीजिए।
सर्वप्रथम तो बेगूसराय के सभी जनता को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामना।
और मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर ये विनती करती हूँ कि मैं अनीता मिश्रा एक आम फैमिली की बहू बेटी हूँ। आप लोगों के बीच मेयर के रूप में आ रही हूँ। आप सभी का आशीर्वाद की आवश्यकता है। आप लोगों का आशीर्वाद अगर मेरे साथ हुआ तो मैं रात दिन आपके साथ कदम से कदम मिलाने के चलने के लिए तैयार हूँ।
तो ये थी अनीता मिश्रा जी जो कि मेयर के चुनाव में जो मेयर और डिप्टी मेयर जो चुनाव होने वाला है, या मेयर पद से दावा ठोकने जा रही है। यूँ तो इस बार जो सरकार जो फैसला ली है कि अब आम पब्लिक जो है वह चुन सकती है, तो बहुत के दिलों में तमन्ना जो थी कि मुझे यह डिप्टी मेयर या मेयर बनना है, तो वो सीधे सीधे सामने उभर के आ रहा है। बहुत सारे अभी नए नए चेहरे सामने उभर के आएंगे और बहुत सारे वादाएँ होंगी और जो वादाएँ कुछ दिन के बाद ख़त्म हो जाती है, जो आप सभी को पता है क्योंकि आप लोग शुरू से झेलते आ रहे हैं। तो हम लोग को किन्हीं को अगर सामने लाना होता है, चाहे अनीता मिश्रा जी हो या कोई भी कैंडिडेट हो, तो हम लोग का ये नहीं मोटिव रहता है कि आप इन्हीं को सपोर्ट कीजिए या कोई और कैंडिडेट को सपोर्ट। आपको जो लगता है कि जो बेगूसराय शहर का विकास करेंगे, जो आज तक नहीं हुआ नगर निगम में, जो होना चाहिए, जो आप लोग का जो समस्या है उसका निदान करे, तो आप लोग उनको चुनिए और उनको वोट दीजिए, क्योंकि आपका एक एक वोट बहुत ज़्यादा कीमती था। तो चलिए, ये था आज का प्रोग्राम। उम्मीद करूँगी आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। तो जो भी हमारे चैनल से नए जुड़े हैं, मैं उनसे अपील करूंगी हमारे चैनल जो कि के बी टी वी बिहार, साथ ही Dr Roshan Kumar, दोनों को फॉलो करें, लाइक करें, शेयर करें और YouTube channel stars of Bihar उसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। मैं मिलूंगी इसी तरीके किसी दूसरे प्रोग्राम के साथ, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। घर में सेफ रहे और सुरक्षित रहें।